Samsung A10 Auto brightness not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने डिवाइस में auto brightness not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों हम ऑटो ब्राइटनेस इसीलिए यूज़ करते हैं कि हमारा जो ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिक इंक्रीज या तो फिर डिक्रीज होते हैं, ठीक है, आपके लाइटनिंग के हिसाब से। मान लीजिए आप घर के अंदर पे, तो आपके लाइट जो है अगर आप अंधेरा पे तो थोड़ा सा डिक्रीज होगा, अगर आप सनलाइट में जाते तो ऑटोमेटिक इंक्रीज होगा, ठीक है। तो ऑटो ब्राइटनेस कुछ इस तरीके से काम करते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रहा है, ऑटो ब्राइटनेस सेटिंग ही काम नहीं कर रहा है, ठीक है। आप जहाँ कहीं भी जा रहे हैं ब्राइटनेस सेम है, चेंजेस कुछ भी नहीं हो रहा है। अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक इसका मिल जाएगा, ठीक है। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करते हुए मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो ऑटो ब्राइटनेस का प्रॉब्लम है उसके लिए दोस्तों आपको एक चीज़ यहाँ पे करना है। डिवाइस स्टोरेज में जितने भी जंक फाइल्स, कैश, ठीक है, उन सबको क्लियर कीजिए। उसके लिए दोस्तों आप जा सकते हैं यहाँ पे बैटरी एंड डिवाइस केयर के ऑप्शन पे, थ्री डॉट्स में क्लिक करें, स्टोरेज बूस्टर में जाके आप अपने स्टोरेज को थोड़ा सा बूस्ट करें। फ्री अप में क्लिक करते हुए आपको दोस्तों यहाँ पे फ्री अप कर देना है, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको कुछ और तरीका भी आते हैं अपने डिवाइस कैश को क्लियर करने का तो आप वो भी कर सकते हैं। ये करने के बाद दोस्तों आप अपने सेटिंग, आप अपने डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए, ठीक है। डिवाइस को रिस्टार्ट कीजिए, डिस्प्ले के ऑप्शन पे जाइए। डिस्प्ले में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एडेप्टिव ब्राइटनेस उसको सेलेक्ट करना है। एडेप्टिव ब्राइटनेस को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपका ऑटो ब्राइटनेस ऑन हो जाएगा, ठीक है। आपका ऑटो ब्राइटनेस ऑन हो जाएगा। एंड then दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे ये काम करते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो ऑटोमेटिक दोस्तों आपका जो ब्राइटनेस है इंक्रीज या तो फिर डिक्रीज होगा आपके, ठीक है, सिचुएशन के हिसाब से या फिर आपके लोकेशन के हिसाब से। तो इस तरीके से ये काम करेगा। लेकिन दोस्तों मान लीजिए आप ऑन कर, आ, किया हुआ है लेकिन फिर भी काम नहीं कर रहे हैं, तो आप नीचे की तरफ जाइए, जनरल मैनेजमेंट पे स्क्रॉल डाउन करें, रीसेट में क्लिक कीजिए, रीसेट ऑल सेटिंग पर जाए एंड then reset setting पर क्लिक करते हुए अपने मोबाइल पैटर्न, पासवर्ड, पिन जो भी आपने ऐड किया हुआ है उसको भर दीजिए। उसको भरने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करते हुए चेक करके देखें, प्रॉब्लम आपका फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो उससे दोस्तों सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो सेटिंग पर जाए, सॉफ्टवेयर अपडेट करें, सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखिए आपका जो भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएगा। एंड देन दोस्तों यहाँ पे आप ऑटो ब्राइटनेस को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पे ये भी कर सकते हैं, ब्राइटनेस का सेटिंग जो है दोस्तों आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा, ऑटो ब्राइटनेस सेंसर, ठीक है। तो आप दोस्तों ऑटो ब्राइटनेस का जो एप्लीकेशन है उसको भी इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कई सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा, जो भी आपको पसंद है आप उसको यूज़ कर सकते हैं इंस्टॉल करके, ठीक है। तो आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैंने आपको सॉल्यूशन दिया है उसके मदद से प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.